Hi everyone, very very special good evening to all. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से wifistudy यूट्यूब चैनल पर, which is a part of Unacademy, और मैं आप सभी की reasoning मेंटर Ritika Tomar एक बार फिर से आप सभी के साथ यहाँ पर लाइव जुड़े हुए हैं। So very very special good evening guys. यहाँ पर मैं आपको क्लासेस का समय बता दूं, मेरे क्लासेस का जो टाइमिंग है वो सुबह का दस बजे का है, रात का समय आपका नौ बजे का रहता है। डेली लाइव क्लासेस चलते हैं इसी चैनल पर हमारे। और अगर हम wifistudy यूट्यूब चैनल की बात करें, जो अनअकैडमी के सेशंस होते हैं मेरे फ्री वाले अनअकैडमी ऐप के जो सेशंस हैं वो ग्यारह बजे होता है सुबह, बारह बजे और साढ़े दस पे मॉर्निंग में, ठीक है। तो वो भी आप लोग क्लासेस कर सकते हो। सुबह सुबह क्लासेस रहती हैं जहाँ पे आपका टारगेटेड आप लोग अपना reasoning कंप्लीट कर सकते हो, जो भी आपके टारगेट क्लासेस हैं। स्पीड बूस्टर सेशंस आप लोग कंप्लीट कर सकते हो, अपना reasoning का स्पीड आप बढ़ा सकते हो। तो गाइज आज ये जो session मैं करने जा रही हूँ ये आप लोग का एक छोटा सा ट्रिकी session हम करने जा रहे हैं, बिकॉज आज यहाँ पे मैं लाइव क्लास ले नहीं पा रही हूँ, थोड़ा सा काम है मुझे। तो मैंने सोचा कि दस पाँच दस मिनट का आपका एक छोटा सा ट्रिकी session हो जाए जिसमें आपका कुछ ट्रिक्स बता दूं इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम में काम भी आए और कम समय में हम लोग बहुत ज़्यादा यूजफुल चीज़ें पढ़ सकें। Okay, so let's get started. यहाँ पर आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एक बार लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा एवरीवन। आज का जो ट्रिक है वो आपका रिलेटेड है क्लॉक चैप्टर से। क्लॉक चैप्टर में भैया बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है, कैलेंडर और क्लॉक के लिए हम लोग रोते रहते हैं। तो डिटेल में आप पढ़ने के लिए मेरे साथ मैं बता चुकी हूँ इसी चैनल पर रात नौ बजे आप मेरे साथ डेली जुड़ सकते हो एक घंटे के लिए, ठीक है। फिलहाल आज हम लोग एक छोटा सा जो है कर रहे हैं ट्रिकी session जो आपके काम आएगा, ठीक है। तो मैं बता दूँ या एवरीवन आप लोगों को यहाँ पे जैसे क्लॉक में हम बात करें, ठीक है, तो ये हमारा जो क्लॉक है मान लीजिए आपका तीन बज रहा है। यहाँ पे आपका एक मिनट वाला सुई होता है, एक आपका घंटे वाला सुई होता है, है ना। ये जो छोटे छोटे ब्लॉक्स हैं इस तरीके के आपके, आपको पता है पाँच पाँच मिनट का एक ब्लॉक होता है आपके, ऐसे टोटल बारह ब्लॉक्स होते हैं। पूरा सर्कल आपका थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री का होता है कि नहीं, तो एक ब्लॉक आपका कितने का हो जाएगा, सिक्स डिग्री का, है कि नहीं। जब बारह ब्लॉक आपके तीन सौ साठ डिग्री के हैं, ठीक है, तो एक ब्लॉक आपका छह डिग्री का हो जाएगा यहाँ पे, है ना, ठीक है। और थर्टी डिग्री का मान लो, थर्टी डिग्री का हो जाएगा, जैसे आप इसको निकालोगे तो वन बराबर थर्टी डिग्री आएगा आपका, एक ब्लॉक आपका तीस डिग्री का, ठीक है। ये वाला, इस एक ब्लॉक की वैल्यू थर्टी डिग्री है, इस पांच मिनट के ब्लॉक की वैल्यू थर्टी डिग्री है, है ना। जो एक ब्लॉक है आपका, ये ब्लॉक की बात कर रही हूं मैं, जो पांच पांच मिनट के ब्लॉक्स होते हैं ना, उसकी वैल्यू थर्टी डिग्री है। अब आपको पता है इस पांच पांच मिनट के ब्लॉक्स में भी पांच लाइनें होती हैं भाई, तो अगर पांच मिनट बराबर थर्टी डिग्री है तो यहां से वन मिनट की वैल्यू आ जाएगी सिक्स डिग्री।
जो कि हमारा सामने लिखा हुआ है। यानी मिनट वाली सुई की वैल्यू होती है एक मिनट बराबर छः डिग्री और घंटे वाली सुई की वैल्यू होती है एक मिनट बराबर हाफ डिग्री, है ना, क्योंकि घंटे वाली सुई एक घंटे में थर्टी डिग्री का ये राउंड कंप्लीट करती है। सिक्सटी मिनट्स में अगर चलेगी, जैसे हम लोग इसको भी डेरिवेट कर लें, वैसे डेरिवेट की ज़रूरत नहीं है, थर्टी डिग्री राउंड कंप्लीट करती है एक घंटे में, यानी साठ मिनट में। तो अगर एक मिनट की वैल्यू निकालोगे तो वन बाई टू डिग्री आएगा, आधा, क्योंकि बहुत स्लो स्पीड में चलती है घंटे वाली सुई। छोटी वाली सुई हमारी कम स्पीड में चलती है, बड़ी वाली सुई हमारी मतलब फुल स्पीड में चलती है, ठीक है। अब यहाँ पे घड़ी में जो ये आपको याद रखने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, वन मिनट बराबर six degree for minute hand, minute वाली सुई के लिए, घंटे वाली सुई के लिए एक घंटे बराबर आधा डिग्री होता है, एक मिनट बराबर आधा डिग्री होता है, उसकी स्पीड होती है, ठीक है। हर बार जो भी समय हो रहा होता है घड़ी में, हमें एनालॉग क्लॉक के बारे में हम लोग बात करें, आप लोग के डिजिटल क्लॉक के बारे में बात हम लोग नहीं कर रहे, रेलवे वाली घड़ी के बारे में हम लोग बात नहीं कर रहे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। एंगल होते हैं, एक तो आपका ये वाला एंगल जो आपको दिख रहा होगा, इसको हम लोग इंटीरियर एंगल कहते हैं, आंतरिक कोण भी कहते हैं, आप लोग लिख लीजिएगा। जो बाहर की तरफ एंगल बन रहा है उसको हम लोग बाहरी कोण भी कहते हैं और एक्सटीरियर एंगल भी कहते हैं, रिफ्लेक्स एंगल भी कहते हैं, कई सारे नाम है। ये बाहरी वाला एक्सटीरियर, अंदर वाला इंटीरियर, दो एंगल बनते हैं एक ही समय पे, चाहे कोई भी समय हो रहा हो घड़ी में, ठीक है। इन दोनों को मिलाकर पूरे जो एंगल की वैल्यू होती है थ्री सिक्सटी होती है, है ना। डिटेल में मैं बार बार बोल रही हूँ, जैसे पूरा session आपको पढ़ाया जा रहा है, जैसे पूरा एक घंटे का या दो घंटे का हमारा क्लॉक का session, रात को आप नौ बजे पढ़ सकते हो मेरे साथ, मैं डेली लाइव पढ़ाती हूँ। आज मैं नहीं ले पा रही हूँ बिकॉज मुझे थोड़ा सा काम है, इसलिए मैं छोटी सी ट्रिक्स आपको बता रही हूँ, ठीक है। अब इसका इस्तेमाल क्या होगा, घड़ी में जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो किस तरीके के पूछे जाते हैं। जैसे सपोज दैट पहले ये क्वेश्चन हमने पढ़ा, इसका आंसर बता सकते हो आप लोग तो बताइएगा थोड़ा सा। अगर एक घड़ी में दो सुइयां चार मिनट की दूरी पर हैं तो उनके बीच का कोण क्या होगा? अभी बताया था, वन मिनट बराबर सिक्स डिग्री है तो चार मिनट बराबर कितने डिग्री का गैप आएगा बताइए? दोनों सुइयों के बीच में चौबीस डिग्री का गैप आ जाएगा, सिंपल। तो जो हम लोगों ने अभी पढ़ा उससे आपका ये क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। अब घड़ी में जो आते हैं वो सबसे ज्यादा सवाल पूछता है एंगल के ऊपर, ठीक है, एंगल के ऊपर पूछता है। जैसे मैंने आपसे कहा, इधर ही बता देती हूँ, जैसे मैंने आपसे कहा मान लीजिए आपकी घड़ी है, ठीक है, इस घड़ी में मान लीजिए आपके पास चार बज रहे हैं, आपसे क्वेश्चन में पूछेगा कि घड़ी में चार बज रहे हैं, तो बताइए चार बजे कितने डिग्री का एंगल बनेगा। ये थोड़ा बड़ा हो गया, इसको छोटा कर देते हैं, है ना, घंटे वाली सुई छोटी होती है। चलो चार बजे कितने डिग्री का एंगल बनेगा तो आप लोग बता दोगे, अभी मैम ने बताया था। ये आपका थर्टी डिग्री का है, ये आपका सिक्सटी डिग्री का हो जाएगा, ये नाइन्टी डिग्री का, हर ब्लॉक तीस तीस का होता है, तो चार बजे एक सौ बीस डिग्री का एंगल बन जाएगा। ठीक है भाई, मान लिया आपकी बात।
पाँच बजे बताओगे तो 150 का, तीन बजे बताओगे तो 90 डिग्री का कोण बन रहा होगा, दो बजे बताओगे तो 60 डिग्री का बन रहा होगा, एक बजे 30 डिग्री का बन रहा होगा, ये सब तो बता दोगे सिंपल सिंपल। लेकिन अगर हमसे मिनट में वैल्यू पूछे, कैसे? ऐसे क्वेश्चंस के साथ, ऐसे ये बताओ पांच बजकर तेईस मिनट पर कितने डिग्री का कोण बनेगा घड़ी की सुइयों के बीच, घड़ी की सुइयों के बीच पांच बजकर तेईस मिनट पता है कैसे होते हैं? आपको डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं, मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए बना रही हूँ। जैसे ये आपका चार है, ये आपका पांच है, पांच बजकर तेईस मिनट ये आपका छह है, ठीक है। तो पांच से आगे निकल गई होगी घंटे वाली सुई तो थोड़ी सी, और तेईस यानी बीस से थोड़ा सा, ऐसे ऐसे, बस ये वाला एंगल पूछ रहा है, ये एंगल कितने का है, आंतरिक कोण जो दोनों सुइयों के बीच में बन रहा है। फाइव फाइव बज के ट्वेंटी थ्री मिनट्स पर कितने डिग्री का एंगल बनेगा। ये डायग्राम मैंने आपको समझाने के बनाया है, आपको समझा डायग्राम बनाने की जरूरत है, आपको सिर्फ क्वेश्चन का आंसर निकालना है जो अभी हम निकालेंगे, ठीक है। पूरे क्लॉक में हमारा जो ये एक फॉर्मूला इस्तेमाल हम लोग करते हैं, इसी से आप लोग एंगल निकाल सकते हो, यानी कोण निकाल सकते हो। कोण बराबर होता है एंगल निकालने के लिए, हमेशा आप ये मेथड लगाओगे, हमेशा एप्लीकेबल होगा। साठ का गुणा हम घंटे से करते हैं क्योंकि हमारे एक घंटे में साठ मिनट होते हैं, माइनस ग्यारह का गुणा हम मिनट से करते हैं, वन बाई टू ये हमारा मेथड है एंगल निकालने के लिए, कोण निकालने के लिए। One by two sixty into hour minus eleven into minute, ठीक है। इलेवन का गुणा मिनट से इसलिए किया क्योंकि हमारे पास घड़ी में होते हैं बारह घंटे एक बार में, एक राउंड में, जिसे हम ग्यारह घंटे साठ मिनट लिख सकते हैं, यानी जितने भी मिनट्स हैं इस साठ के अंदर आ जाएंगे, तो ग्यारह से उसका मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग। या फिर ऐसे भी मान सकते हैं कि पूरे हमारे जो दिन में ग्यारह सर्कल बनाती हैं दोनों सुइयां, तीन सौ साठ के ग्यारह बार घूम जाती हैं, ठीक है, बारह घंटे में, चौबीस घंटे में बाईस बार, वो भी आपका डिटेल में जब मैं बताऊंगी तो आप लोग उसमें पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो कोण निकालने के लिए आप ये मेथड लगा सकते हो, बिल्कुल मेथड है, फॉर्मूला बेस्ड आप लोग का क्वेश्चन है, आप आराम से निकाल सकते हैं। जैसे अभी हमें निकालना हो तो लिख लीजिएगा इस मेथड को, घड़ी तो आपका पूरा इसी से सॉल्व हो जाएगा, घड़ी में मैं और कुछ बताती भी नहीं हूँ, ठीक है। पांच बजकर तेईस मिनट का निकालना है ना, तो कैसे निकालेंगे भाई, वन बाई टू हो जाएगा, साठ का गुणा घंटे से करोगे, घंटा कौन सा दिया गया है यहाँ पे, पांच जो दिया गया है, माइनस इलेवन इंटू मिनट कौन सा दिया गया है, ट्वेंटी थ्री मिनट्स, ठीक है। तो भाई आप लोग यहाँ पे सॉल्व कर लो इसको, ये आपका थ्री हंड्रेड आएगा, ये आपका आ जाएगा दो सौ तिरपन ना, ठीक है, हाँ। फिर यहाँ पे बचेगा सैंतालीस डिग्री, जिसे आप टू से डिवाइड करेंगे तो यानी कि आपका आंसर आ जाएगा पहला वाला तेईस पॉइंट पाँच डिग्री। तो घड़ी में हमसे कोई भी सवाल पूछे, कभी भी पूछे, किसी भी तरीके का क्वेश्चन पूछ रहा है एंगल वाला, तो हम ऐसे निकाल सकते हैं। कोई सा भी एंगल पूछेगा हम ये मेथड लगाएंगे, आप आराम से एक लाइन में इसका आंसर निकाल पाओगे, ठीक है।
अब जैसे आप लोगों से एक और सवाल पूछे इसमें, मान लो बताइए इसका बता सकते हो, छः बजकर अठारह मिनट पर घड़ी की सुइयों के बीच कितने डिग्री का आपका आंतरिक कोण बनेगा। आंतरिक कोण यानी इंटरनल एंगल बता चुकी हूँ मैं क्या होता है अभी, ठीक है। तो भाई फिर से निकाल लीजिए आप, एंगल वाला फॉर्मूला लगा दीजिए फिर से। एंगल बराबर होता है यहाँ पे आप लोग का one by two sixty into hour minus eleven into minutes, minutes यानी अठारहवां मिनट है, तो निकाल दीजिए भाई। वन बाई टू इसीलिए किया है क्योंकि आपका जो छः बजकर अठारह मिनट का जो समय है वो एक पूरे दिन में दो बार बनता है, सुबह भी और शाम को भी, इसीलिए हम आधा कर देते हैं क्योंकि हम बारह घंटे का डेरिवेशन निकाल रहे हैं, चौबीस घंटे का नहीं निकाल रहे, क्योंकि सुबह के छः बजे भी और शाम के छः बजे भी एंगल सेम ही बनेगा सुइयों के बीच, अलग अलग नहीं बनेगा। सोचने वाली बात है, चाहे सुबह के सवा छः बजे छः अठारह हो जाए या शाम के छः अठारह हो जाए, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, एंगल सेम रहेगा, चेंज नहीं होगा, इसीलिए, ठीक है। तो ये आपका आ गया आपका कितना three hundred sixty degree, okay, minus one hundred ninety eight. Solve करोगे इसे 162 आएगा पहले, फिर दो से डिवाइड करोगे तो 81 डिग्री का एंगल बनेगा, यानी छह बजकर अठारह मिनट पर इक्यासी डिग्री का कोण बनता है, ठीक है। अब इसी में पूछ लेता है, मान लो आप लोगों से, ये देखो पूछ रहा है अगला सवाल, चार बजकर तीस मिनट पर घड़ी की सुइयों के बीच परावर्तन कोण क्या होगा? रिफ्लेक्स एंगल, जो मैंने कहा था आपसे एक्सटीरियर वाला, एक्सटीरियर वाला एंगल, बाहरी कोण पूछ रहा है, रिफ्लेक्स एंगल, उसका एक्सटीरियर भी बोलते हैं उसको, बाहरी कोण भी बोलते हैं, बाह्य कोण भी बोलते हैं, परावर्तन कोण भी बोलते हैं और इंग्लिश में रिफ्लेक्स एंगल बोलते हैं। तो ये बात सोचना मैम ने पढ़ाया नहीं था। आपसे पूछ रहा है साढ़े चार का, साढ़े चार पे मिनट वाली सुई यहाँ होती है और घंटे वाली सुई आपकी होती है चार और पांच के बीच में, क्योंकि साढ़े चार बज रहे हैं। तो आपसे पता है कौन सा एंगल पूछ रहा है? ये वाला नहीं पूछ रहा, आउटर वाला पूछ रहा है, ये वाला एक्सटीरियर। ये मैं सिर्फ समझाने के लिए बना रही हूँ। तो कैसे निकालेंगे? अरे जाने दो ना, हमें कोई टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं, हम एंगल ही निकालेंगे पहले। सबसे पहले आप एंगल निकालो, साढ़े चार बजे कितने का एंगल बन रहा है, जो आपका आंतरिक वाला है वो ही निकाल लो आप, ठीक है। इलेवन इंटू थर्टी, यहाँ पे आपको घंटा रखना है, यहाँ आपको मिनट रखना है, ठीक है। वन बाई टू, यहाँ आपका दो सौ चालीस, यहाँ आपका आया तीन सौ तीस, ठीक है, ये आपका आया नब्बे डिवाइडेड बाई दो, पैंतालीस डिग्री। ये तो आ गया आपका आंतरिक कोण साढ़े चार का, ठीक है, ये साढ़े चार का आंतरिक कोण आया, लेकिन हमें कौन सा निकालना था? बाहर वाला। कुछ नहीं करना है, मैंने अभी आपको सबसे स्टार्टिंग में क्या बताया, हमारा पूरा जो सर्कल होता है तीन सौ साठ का होता है, तो अगर हमें आंतरिक कोण घटा देंगे तीन सौ साठ में से तो बाहरी वाला निकल जाएगा। यानी रिफ्लेक्स एंगल निकालने के लिए हमेशा आपको क्या करना चाहिए, जो वैल्यू हमें दी गई है इंटरनल एंगल की, उसे आप 360 से माइनस कर सकते हो। तो यहाँ आ जाएगा आपका 315 डिग्री, जो कि हमारे ऑप्शन में दे रखा है। ठीक है, तो दो में से एक एंगल आपसे जो भी पूछेगा वो आप आराम से निकाल सकते हो। इसी को लगाइए, एंगल निकालिए, रिफ्लेक्स पूछ रहा है 360 से माइनस कर दीजिए, सिंपल। इसी से आपके घड़ी के जो भी सवाल है वो आपके यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, तो एंगल निकालने के लिए हमेशा आप लोग को क्या करना है, वन बाई टू, सिक्सटी का गुणा हम घंटे से करते हैं, ग्यारह का गुणा मिनट से करते हैं। आप इसे नोट कर लो, आप इसे लगाओगे, निकालोगे, आप लोग का आंसर हमेशा यहाँ पर क्लियर आएगा। ठीक है, चले तो एक यहाँ पे क्वेश्चन दे रही हूँ आप लोगों को करने के लिए, मे बी आप लोग करेंगे उसको और आंसर देंगे उसका वीडियो एंड होने के बाद। चलिए बताइए, बारह बजकर एक मिनट पर घड़ी की सुइयों के बीच में कितने डिग्री का कोण बनेगा, ये आपको कमेंट सेक्शन पे बताना है। मैं रिप्लाई भी करूंगी कमेंट सेक्शन पे भी कि किसका सही और किसका गलत है। ठीक है, इसके बाद का डिटेल session पढ़ेंगे हम लोग रात में नौ बजे, कल से लाइव सुबह में दस बजे पढ़ते हैं। अनअकैडमी में जो मेरी फ्री क्लासेस चल रही है सुबह में ग्यारह बजे, साढ़े दस पे रहती है और ग्यारह बजे रहती है, बारह बजे रहती है, वो भी हम लोग कल से लाइव पढ़ेंगे। अभी मुझे थोड़ा सा इंपॉर्टेंट वर्क है एवरीवन, जिसलिए मैं आज लाइव क्लास नहीं कर पा रही हूँ, उसके लिए सॉरी। बट आप ये ट्रिक्स याद रखिएगा, आपको एग्जाम में काम आएगा और रिवीजन करिएगा। हम लोग मिलेंगे फिर से, मैम वापस आएंगी यहाँ पे कल से, कुछ काम था घर में ज़रूरी तो यहाँ पे नहीं मिल पाए। ठीक है, चलिए। और गाइज आपके जो अभी अनअकैडमी पे ऑफर्स चल रहे हैं, नोट्स के साथ साथ आपको आपका पूरा डिस्काउंट ऑफर जो भी चल रहा है वो मिलेगा अनअकैडमी पे, अगर आप ये बैचेस ज्वाइन करना चाहते हो एसएससी और रेलवे कैटेगरीज में। ठीक है, तो ये आपके प्लस के कोर्सेज चल रहे हैं। डिस्काउंट के लिए आप रितिका टेन कोड लगा सकते हो for every category, SSC, railway, UPSC, कोई भी कैटेगरी में आप यूज करोगे तो रितिका टेन कोड आप लगा सकते हैं। ठीक है, अगर आपको मेरे क्लासेस का लिंक चाहिए, सपोज दैट आपको लिंक नहीं मिल पाता है, तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर सकते हो। मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम है, मेरे नाम से ही है, रितिका तोमर ऑफिशियल। जैसे ही आप उस चैनल पे ज्वाइन करोगे, ये है मेरे चैनल का नाम रितिका तोमर ऑफिशियल। जैसे ही आप ज्वाइन करेंगे आपको वहां पे चैनल मिलेगा, आप उसे ज्वाइन कर लो, सर्च करोगे, ज्वाइन करोगे तो आपको वहां से लिंक मिलने लगे। ठीक है, अभी फिलहाल से इस वीडियो को आप सभी लाइक एंड शेयर कर दीजिए, आप सभी से रिक्वेस्ट है। हम लोग फिर मिलेंगे आप लोग के अपने टाइमिंग पर, अपने क्लास पर, इसी चैनल पर। तब तक के लिए thank you so much everyone, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का इस session को देखने के लिए। क्वेश्चन का आंसर देना, होमवर्क क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, और जो भी आप लोग के डाउट्स होते हैं वो भी आप लोग वहाँ पे पूछ लीजिएगा, तो मैं यहाँ पर देखूंगी कि आप लोग किस तरीके से आंसर कर रहे हो। ओके, चलिए, थैंक यू एवरीवन। वीडियो को लाइक, इसको शेयर कर देना, लाइक और शेयर इस वीडियो को कर दीजिएगा। Thank you all of you, thank you.